हेलो गाइज, आपको वेलकम है E S planning and construction channel पर। तो गाइज आज आपके लिए लेकर आई हूँ और एक नया प्लान एंड छोटा सा प्लान, कॉम्पैक्ट प्लान है, टू बी एच के प्लान। एंड, uh, ये जो, uh, प्लान है आपके सामने देख सकते हो, थ्री डी का थ्री डी मॉडल है। तो ये जो प्लान है ये आपको मिल जाती है 324 स्क्वायर फीट के अंदर। एंड, uh, इतना छोटा सा प्लान है, uh, तो इसका लुक आप देख सकते हो। मैं, uh, पूरा विला टाइप का लुक, लुक देने की कोशिश किया है, छोटा सा विला, ठीक है। तो बहुत लोगों का सपना रहता है अच्छा घर बनाऊंगा, तो यही है, ऐसे तरीके से आप बना सकते हो छोटे जगह पर। तो चल जाते हैं पूरा टू डी प्लान देख लेते हैं, कैसा कैसा है टू डी प्लान देख लेते हैं फर्स्ट। तो गाइज आ गई हूँ टू डी प्लान पर। तो फर्स्ट आपके सामने है ground floor and ground floor जो, जो है इसका एंट्री है, ये अपर से एंट्री है, ठीक है। अ, three feet four six, three feet four inch का, अ, थ्री फीट सिक्स इंच का आपका डोर है, मेन, मेन डोर। अ, डोर से जाकर आपको ड-, डाइनिंग और लिविंग आपको मिल जाती है। Six feet eleven inch by ten feet का, आ, आपको डाइनिंग लिविंग है। यहाँ पर है सिक्स फीट टेन इंच, यहाँ से यहाँ तक की सिक्स फीट टेन इंच है एंड, अ, यहाँ से यहाँ तक की है टेन फीट, ओके। तो यहाँ पर छोटा सा एक टू सीटर एक, अ, सोफा आप बैठा सकती हो एंड यहाँ पर, अ, अ, थ्री चेयर टेबल एक, अ, डाइनिंग टेबल आप बैठ, बैठा सकती हो, ठीक है, अ, छोटा सा, ओके। एंड यहाँ पर बेडरूम मिल जाएगा आपको, यहाँ से आके nine feet by ten ten feet का एक बेडरूम है। एंड यहाँ से जाकर आपको मिल जाएगा एक, अ, स्टेयर। स्टेयर का साइज है थ्री फीट का स्टेयर का साइज है। यहाँ से ऊपर उठने का जगह है एंड यहाँ से ऊपर ऊपर उठ जाएगा। एंड यहाँ पर कॉमन टॉयलेट मिल जाएगा आपको three feet seven inch by five feet eleven inch. छोटा सा विंडो देख सकते हो आप, ओके। देन चल जाते हैं आपका फर्स्ट फ्लोर पर। एंड फर्स्ट फ्लोर में यहाँ पर आकर, सॉरी ग्राउंड फ्लोर में और एक चीज़ है, अ, किचन, जिसका साइज है four feet two inch, okay, four feet two inch इसके इस एंड इधर से एंड इधर का पूरा स्टेयर का size five feet eleven inch पूरा साइज, ओके। स्टेयर का नीचे में किचन होगी, ठीक है। एंड दिस टाइप किचन होगी। स्टेयर का नीचे में जैसे किचन होगी आप देख सकते हो, डाउन करके किचन करेगा, करना पड़ेगा। एंड, uh, यहाँ पर, uh, फर्स्ट फ्लोर मिलेगी, मिल जाएगा आपको। फर्स्ट फ्लोर में ऊपर उठने के बाद यहाँ पर ड्राइंग मिल जाएगा six feet eleven inch by six feet five inch का ड्राइंग। एंड यहाँ पर टॉयलेट भी मिल जाएगा three feet seven inch by, uh, five feet eleven inch. यहाँ पर बेडरूम मिल जाएगा nine feet by ten feet same bedroom. तो दो बेडरूम मिल जाएगा आपको, डाइनिंग, ड्राइंग, लिविंग एवरीथिंग आपको मिल जाएगा। Four and four feet wide balcony भी मिल जाएगा सामने। तो यही थी छोटा, छोटे जगह पर 324 स्क्वायर फीट के अंदर आ, ये प्लान 18 फीट बाई 18 फीट के अंदर इसका प्लान आपको मिल जाएगा। एंड ये जो प्लान आपका है इसका जो कस्टिंग आपको पड़ेगा वो है 9 लाख के अंदर इसका कस्टिंग पड़ जाएगा, ठीक है। इसको आप 9 लाख के अंदर कर सकते हो, ठीक है, 9 लाख के अंदर कर सकते हो।
ओके एंड यहाँ पर देख सकते हो सिक्स कलम यूज़ किया गया है। सॉरी नाइन कलम यूज़ किया गया है। Ten inch by ten inch का कलम आपको यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है? तो यह ये जो ten inch by ten inch का कलम आपको दिया गया है, इसके ऊपर और एक फ्लोर बढ़ा सकती हो तो आप चाहती हो तो बढ़ा सकती हो, ठीक है? तो यही थी वीडियो, अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करना, नए नए हो तो चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ अगली कई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।